लूब तो च्छलिये स्टार्ट करते हैं इंकम फॉम सेलरी का फॉर्थ पार्ट में हमने किया बेसिक्स ऑफ सेलरी सेकंड पार्ट में किया अलॉंस थर्ड में किया एच एरे अब मैं आपको करवाने जा रहा हूं परक्विजिट्स परक्विजिट्स क्या होते हैं परक्विजिट्स जो होते हैं हमारे हैं वो हमारे नॉन मनेटरी बेनेफिट्स हैं नॉन मनेटरी बेनेफिट्स का मतलब क्या है एम्पलोयर द्वारा एम्पलोई को फेसलिटी दी जाती है कि आप हमारे दिये हुए घर में रह सकते हो हमारी द क्यास देगी और किसी वी तरीके की किसी वी तरीके का benefit जो है जिसको कह है facility हम बोलते हैं company दोरा employee को facility दी जाती है employer दोरा employee को facility दी जाती है उस facility को हम convert करेंगे monetary value में उस facility को monetary value में convert करेंगे जैसे कि आप जानते हो allowances जो होता था हमारा वो था एक fixed payment employer दोरा employee को दे दी जाती थी monthly payment दे दी जाती थी जिसको हम क्या करते थे exempt position निकालते थे पहले और receive में से exempt position less करके हम taxable position निकाल देते थे वो हमारी salary में add हो जाता था मतलब taxable salary का हिस्सा बन जाता था right यहाँ पर जैसे मैंने आपको first lecture में बताया prerequisites होते क्या है example चोटी रादर दन पैसे दे कई बार कई parents पैसे देने की वजाए हमें क्या करते थे बजार से हमारे दोरा बताई हुई चीजों को दिलवा देते थे हमारे को तो वो देखा रहे क्या उसकी कोई monetary value नहीं थी बिल्कुल थी अब उसको उसी example को हम यहाँ पर रख लेते हैं पहले case में पैसे दे रहे हमारे में नाम पैसे का नाम क्या था अलांसे की डियां से दूसरा क्या है perquisition क्या है इसके पैसे नहीं हम अपनी दरव से फिसलिटी दे रही है अब income tax वाले कहते हैं उस फिसलिटी की क्या कोई value नहीं है बिल्कुल है तो उस फिसलिटी की हमने value ही欉 ही करनी हैं, कि भई employer द्वारा employee को उस facility, कितने amount की facility दी गई और जैसे कि आपने allowances में किया कि allowances में क्या था, हम पहले exempt portion निकालते हैं, फिर taxable portion निकालते हैं, तो taxable portion निकालने का procedure क्या होता था, amount receive कितना हमें employer से allowance मिला, उसमें से हम less कर देते थे, exempt portion वो हमारा क्या आ जाता था, taxable portion आ जाता था, इसमें हमने तो क्या करना है, सिरफ direct taxable portion आएगा, और एक चीज़ मैंने आपको और बताई थी, कि यहाँ पर एक पूरे salary chapter में एक word benefit आपने अच्छे तरीके से याद रखना है, benefit क्या है को, मतलब employee को employer की तरफ से क्या फाइदा हुआ और उस फाइदे की उस benefit की monetary value कितनी है, वो हमारा क्या हो जाएगा, monetary value of perquisites, taxable value of perquisites, राइट तो perquisites क्या हुआ, जो employer दोरा employee को facility दी जाती है और उस facility का हमने क्या करना है, non-monetary item को monetary value में convert करके दिखना है कि हाँ, कि employer द्वारा employee को इतनी amount का benefit दिया गया, और उस में से, अगर employee ने कुछ employer को pay किया है, suppose कीजिए, हमने किसी भी perquisites की जो calculation करी है, computation करी है, उसकी जो monetary value आ गई 100 रुपे, और वो कहरे कि employee ने employer को 40 रुपे अपनी तरफ से, अपनी जे भी में से, उस facility के लिए pay की है, employer ने employee को facility दी 100 रुपे की, और employee ने अपनी जे में से employer को कितने रुपे दे दिये, 40 रुपे दे दिये, तो देखा जाए employee की जेभ में net benefit कितने रुपे का पहुचा, 60 रुपे का, और आगे हम पहुँचते जाएंगे तो चलिए स्टार्ट करदें सबसे पहला प्रेक्विजिट्स करेंगे यूज ओफ मुवेबल एसेट्स अब यहाँ पर क्या है यूज ओफ मुवेबल एसेट्स की केस में हमारी जो एसेट्स है वो दो कैटेगरी में ने डिवाइट की गई है हमारी जो सब भी एसेट्स है अब वोवेबल एसेट्स क्या होता है मुवेबल एसेट्स में आपका फनीचर हो गया फिक्स्चर हो गया अपना कैमरा हो गया लैप्टॉप हो गया मोबाइल फॉन्स हो गई अपना टू विलर हो गया ये सब एसेट्स एमप्लोईर ने अपनी तरफ से यूज करने को दे दी पर यहां पर मोटर विकल मतलब कार और टू विलर का केस नहीं आना उसके लिए सेपरेट अलग से प्रोविजन है इसलिए यहां पर अदर दन मोटर कार और वो आने वाला है तो चलिए सबसे पहले है यूज अफ लैप्टॉप एंड कम्प्यूटर अगर एमप्लोईर ने एमप्लोई को लैप्टॉप या कम्प्यूटर यूज करने के लिए दिया है तो उसकी टेक्सेवल बेनेफिट कितना होगा टेक्सेवल वैल्यू कितनी होगी वैल्यू बेनेफिट कितना माना जाएगा निल अब इसका निल मानने का बहुत अच्छा कारण है कि वही एमप्लोईर एमप्लोई को लैप्टॉप गेम खिलने के लिए दो देगा नहीं एमप्लोईर एमप्लोई को घर से घर पे laptop इसलिए दे रहा है कि हाँ जो काम उसका office में pending रहे गया है वो घर जाके उसको complete कर पए तो इसलिए ये जो employer ने employee को laptop या computer या computer यूज़ करने के लिए दिया है इसको आप taxable benefit zero क्योंकि यहाँ पर वो personal use के लिए laptop या computer यूज़ कर सकता या कर भी रहा होगा तो उसकी value ने ignore कर दी और इसके इलावा क्या है movable assets other than computer laptop and assets already specified in the rule तो उस case में क्या होगा अगर employer asset जो है employer की खुद की है if assets owned owned by the employer फिर क्या होगा जितनी asset की cost है उसका 10% क्या हो जाएगा cost of benefit value of benefit अगर employer की asset नहीं है उसने आगे hire पे लेकर आपको employee को use करने के लिए दी है तो उस case में क्या होगा जो rank pay किया है या payable है employer द्वारा वो आजएगा taxable value of perquisites और जैसे मैंने आपको बताया सबसे important चीज हमेशा के लिए any amount paid by the employee to the employer will be deducted from the benefit वो सभी perquisites के case में ऐसा ही है कोई भी पहले आपने perquisites निकाल ले नहीं है जो भी provision है उसके बाद last में minus होनी ही होनी है जो amount employee ने employer को बेकी अपनी pocket में से अपनी gym में से तो क्या हो गया use of mobile asset में number 1 computer और laptop के case में taxable value 0 number 2 other than computer and laptop उसके किसमें क्या है अगर हमारी employer की खुद की assets है तो 10% of cost of assets अगर employer की खुद की नहीं है बहाँ से उसने rent पे लेके दी है तो जो उसकी higher charges है वो आ जाएगा तो चलिए अब कई बार क्या होता है कई बार क्या होता है employer जो है employee को asset permanently transfer कर देता है कहता है यह तु रखी ले उसको bêj देता है that means in short employer जो अपनी company में assets use कर रहा है उसको आकर employee को bêj देता है transfer ही कर देता है तो उस case में हमने देखना है कि हाँ क्या इसमें भी कुछ benefit तो हो नहीं पहुंच गया employee को तो उसी benefit की हमने क्या निकालनी है taxability निकालनी है तो यहाँ पर transfer of mobile assets को तीन category में classified किया गया है नमबर एक है computers and electronic item computer या electronic item laptop, camera, mobile phone इन सभी cases में जितनी उसकी value of benefit कितना आएगा जितनी asset की cost है actual cost या दखना जी WDV नहीं actual cost actual cost minus 50% for each completed year on the basis of WDV method आपने सबसे पहले उसकी क्या निकालनी है value निकालनी है as for the income tax act as for the income tax act value कैसे आएगी जितनी उसकी cost है उसमें से आप क्या minus कर दोगे उसमें से आप minus कर दोगे 50% 50% for each completed year completed year का मतलब क्या है fraction ignore अगर 2 साल 4 महीने हो गए है तो सिर्फ आप 2 साल की value less करोगे और दूसरा है motor car computer and electronic item की किसमें कितना 50% motor car के किसमें कितना है 20% method वही WDV actual cost minus 20% of cost of asset for each completed year on the basis of WDV method तीसरा है other than computer electronic and motor car अब इस किसमें क्या होगा जितनी cost है minus 10% होगा for each completed year on the basis of state line method computer, laptop और car को छोड़ कर कोई भी asset है उस case में 10% होगा minus SLM basis पर तो चलिए electronic item का मतलब क्या है जो means data storage and handling devices like computer, digital tires, printers they do not include household application like washing machine, microwave ovens, mixer, etc जे जो household applications है appliances है वो नहीं आएंगी और फिर वही बात जो मैं आपको शुरू से बताता हुँ कि इसके कोई भी employee ने और कोई भी payment employee ने employer को करी है वो last में deduct हो जाएगी तो चलिए start करते हैं इसके उपड़ practical तो सबसे बेले है transfer of asset for use A limited has given the following assets for use to its employee Mr. X compute the value of benefits in the hands of Mr. X तो first case में first case है हमारा laptop का second है furniture A का second है थर्ड है furniture B का तो इस case में हमने क्या निकालनी है taxable value of benefit अब यहाँ पर हमने क्या किया है transfer अब इस asset की cost कितनी है एक लाग रुपे और rent paid by employer nil amount charge from the employee कितना है 1000 per month है इस case में हुआ क्या था A limited give on the following asset for use यहाँ पर आप देख सकते हो use के लिए है अब जैसे कि आपको बता है use के case में computer या laptop के case में हमारी जो taxable value of benefit वो कितना था 0 और other assets के case में कितना था 10% of cost of asset अब यहाँ पर क्या है laptop computer या laptop के case में हमारा answer क्या था taxability nil तो यहाँ पर हमारी taxable value कितनी आ गई निल उसके बाद है जी cost of asset कितनी है furniture यह की 50,000 इसका 10% कितना होता है जी 5000 5000 माइनस हमने क्या करना था amount paid by employee to the employer अब देखो यहाँ पर amount charge from the employee कितनी है 100 rupees per month तो साल का कितना हो गया 12-100 तो माइनस आप कर दोगे 1200 तो net benefit आपका कितना हो जाएगा 3800 का तो यह हमारा taxable value फरका गया 3800 furniture एक एकस में यहाँ पर cost of employer given नहीं है उसके बाद हमारा rent paid by employer यहाँ पर मतलब hire कर रही हो यह market से तो 500 per month है तो साल का कितना हो गया 6000 employer की pocket में इसे गया है उसमें से हम minus करेंगे जो charge की गई है employee से वो कितनी है 300 300 into 12 3600 और net benefit हमारा कितना हो जाएगा taxable 2400 तो इस तरीके से हमने जो use of asset है उसकी taxability निकालनी है सबसे बहले हमने देख लेना है कि उसकी asset की value कितनी बनी है higher pay है या अपनी है उसमें से हमने minus क्या कर देना है सरफ एक चीज जो employee ने employer को pay किये तो चलिए आप करते है next permanent transfer of assets permanent transfer of assets का बतलब क्या है employer ने employee को permanently बेची दी रख लो भई आप खुद अपने पास रख लो तो चलिए इसमें कैसे था इसमें याद होगा आपको तीन category थी number एक computer and laptop इसमें क्या था 50% number two car 20% WDV number three other other क्या था इसके लावा दो जो भी आएंगी वो 10% on SLM तो चलिए अब देखो जी क्या कह रहे है Q limited transfer sum of its assets to employee A the date of which is given below you are required to compute the taxable value of benefits in the hands of Mr. A अब हमने क्या निकालना है taxable value of benefits निकालना है in the hands of A अब यहाँ पर company ने जो laptop है पहला case है laptop का चीक है जी laptop करीदा है एक फरवरी 2000 को और उन्होंने एक transfer कब कर दिया इसको हम number दे देते हैं एक यहाँ पर company ने laptop करीदा एक फरवरी 2013 को और आगे उन्होंने employee को बेच दिया है एक दस दोहज़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़स सतारा अब यह देखा जाए company ने एक फरवरी 2013 से 14 तक एक साल 15, 16, 17 एक फरवी दो है स्तारा को चार साल हो गए उसके वाद चार साल और नेरबाउट प्रॉक्स आठ महीने उपर हो जाएंगे चार साल आठ महीने आठ महीने इग्नोर तो कम्प्लीट एर कितने हो गए फोर यहस राइट और दूसरे केस में कैल्कुरेशन कर लेते हैं कार कार कंपनी ने कब खरी दी एक नो पंदरा को और ट्रांसर कब कर दी पंदरा फरवरी दो हैर अठारा को एक पंदरा से एक सोला स्तारा उठारा एक सेठ्यमबर 18 से पहले पहले ही वो इंप्लोईयर ने तो यहाँ पर कितने कंप्लीट एर हो गए तो तू यहर लाइट तो तीसरा फरनिचर ए कब खरीदा एक फरवरी दो हैर ग्यारा से लेकर चोदा फरवरी दो हैर अठारा यहाँ पर कितने होगे 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 क्योंकि एक फर्विडी दो हैर 18 को 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 एक फर्विडी दो हैर 18 को 7 साल पूरे हो रहे हैं उसके बद फोर्थ केस फोर्थ केस में क्या है फोर्थ केस में था फर्विडी दो हैर 18 को से लेकर एक फर्वरी दो हैर 18 तक राइट एक जन्वरी दो हैर 6 से लेकर एक छे, सात, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोना पंदरा, सोला, स्तारा और एक अठारा 17 येर्स हो गए है कम्प्लीट 17 येर्स हो गए है तो ये हमारी, पहले हमने येर्स की कैलकुलिशन कर ली उसके बाद हमारा काम क्या है अब वन बाई वन टैक्सिबिल्टी निकालते जाएंगे डेट ओफ वैली औपशेज कितनी थी कोस्ट अफ एसेट एक लग उसमें से उसमें से हम क्या करेंगे चार बार चार बार क्योंकि पहला किस चीज़ कर दा लैप्टॉप का लैप्टॉप क्या है 50% वाली केडेगरी में इसमें हम चार बार 50-50% लेस करते जाएंगे राइट चार बार 50-50% लेस करते जाएंगे तो ये क्या आजाएगा एसट की डवलू डीवी तो चलिए कर लेते हैं फटा फट एक लग माइनस 50% एक दो तीन चार तो ये हमारी वैल्यू आगई 6,2 5,0 तो चलिए उसके बाद हमारी एसट आती है कार कार कितने की है जी डेड़ लग रवे की कार है अब हमने इसको कितने साल कार की रेट अड़ेप्शन कितनी थी 20% माइनस 20% माइनस 20% तो फटा फट चलिए करते हैं 1,50 माइनस 20 माइनस 20 तैस 96,000 उसके बाद है फटनीचर ये ये कितने का है जी 50,000 रुबे का फटनीचर ये कितने है 50,000 का और ये कितने साल के लिए यूज हुआ है साल के लिए फटनीचर आपको बता है अदर आइटम में आता है अदर आइटम में क्या है 10,000 है उस्तारा साल है मतलब 100% डेप्शन लेस हो जाएगी तो वैलू जीरो अब इसके बाद हम WDV में से हम इसकी माइनस कर देंगे सेल प्राइस सेल प्राइस कितना है मतलब अवाउंट चार्ज फ्रम्दा इंप्लोई अवाउंट चार्ज फ्रम्दा इंप्लोई कितनी है पांच हजार, पचास हजार, निल और दस हजार पांच हजार पचास हजार निल दस हजार एक पर द्वारा चेक कर लेते हैं पांच, पचास, निल और दस हजार अब जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो जो हमारा फर्स था लैप्टॉप वो कितने का 6 to 50 की income tax act के according उसकी value थी और employer ने उसको कितने का बेच दिया 5000 रुबे का इसका मतलब है जो taxable benefit है वो कितने का हो गया 1250 का मतलब 1250 रुबे का employer का benefit हो गया employer की तरफ से अब अगले पे चलते हैं जी अगला क्या था motor car motor car कहते हैं जी income tax की income tax act की तरफ से जो asset की value है car की value है वो कितने है 96,000 और हमने employer ने employee को कितने की बेच दी है 50,000 की तो इसका मतलब साफ हुआ 46,000 का benefit हो गया employee को as per income tax act उसके बाद तीसरा है furniture A, furniture A की book value कितनी थी 15,000 और बेच दिया free में तो taxable value सारी की सारी आ गई 15,000 और last case में देखिए furniture B जो है उसकी book value कितनी है 0, income tax act के according value कितनी है उसकी 0 और हमने उसको कितने का बेच दिया 10,000 का उल्टा बेचारे को नुकसान हो गया जी फाइदा कहां से हो गया तो इसलिए हमारा taxable requisites यहां पर आ जाएगा nil तो overall हमारा taxable requisites कितना आ गया 1250 प्लस 46,000 प्लस 15,000 दैट इस 62,250 रुबीस यह हमारा आ गया जी motor car और laptop और furniture का taxable value of requisites तो इस पार्ट में इतना ही next पार्ट में आपको RFA करवाऊंगा राइट तो friends अगर हम आपको मेरी वीडियो पसान आए like करे share करे और हमारे चैनल को subscribe करना मत भूलेगा thank you